जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ माता काली का सिद्धि प्राप्त करने का शक्तिशाली मंत्र। जिसने भी पांच बार बोल दिया उसको माता की सिद्धि उसी समय मिलेगी गारंटी के साथ। जी हाँ भक्तों, मंत्र थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन बहुत पावरफुल मंत्र है। यदि किसी भी माता काली के भक्त को माँ की सिद्धि को प्राप्त करना है तो आप इस मंत्र का इस्तेमाल करके माता काली की सिद्धि को प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि आज के समय में माँ काली को सिद्ध करने के लिए लोग बड़ी बड़ी पूजा पाठ, मंत्र जाप सब कुछ करते हैं, व्रत भी रखते हैं, माता के मंदिर में भी जाते हैं, सब कुछ करते हैं जो जो पूजा पाठ में किया जाता है। लेकिन इतना कुछ करने के बाद भी सिद्धि हर किसी को प्राप्त नहीं हो पाती है। सिद्धि प्राप्त उसको ही होती है जो माता की प्रतिदिन पूजा पाठ करता है और दूसरी ओर जिसके पास माता काली का सिद्धि प्राप्त करने का मंत्र हो। अब जिन लोगों के पास माता काली का सिद्धि प्राप्त करने का मंत्र है तो वह लोग तो अपनी पूजा पाठ में उसी मंत्र का इस्तेमाल करते होंगे, लेकिन जिन लोगों के पास सिद्धि को प्राप्त करने वाला मंत्र नहीं है तो उन सभी भक्तों को, माँ काली के भक्तों को मैं इस वीडियो के माध्यम से मंत्र देने जा रही हूँ। बहुत ही अच्छा मंत्र है और बहुत ही पावरफुल मंत्र है। यदि कोई भी व्यक्ति इस मंत्र का प्रतिदिन पूजा पाठ के समय अपनी जाप करता रहेगा तो उस व्यक्ति को उसी समय सिद्धि प्राप्त होना शुरू हो जाएगी, समझ रहे? और जब आपको पूरी तरह से सिद्धि प्राप्त हो जाएगी तो आप लोगों का जो तीसरा नेत्र है वो भी खुल जाएगा, क्योंकि जो आपकी सिद्धि है वो तीसरे नेत्र पर ही आकर जागृत और विराजमान होंगी। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ ही बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूं। अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment जरूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो देखिए, माता काली की सिद्धि को प्राप्त करने के लिए आप लोग गुरु धारण भी करते हैं, अनेक मंत्रों के जाप भी करते हैं, माता को बड़ी बड़ी भेंट पूजा भी देते हैं, सब कुछ करते हैं। लेकिन उनमें से कुछ लोगों को जिसका नसीब होता है सही तो उसको तो सिद्धि माता की मिल जाती है, और बिगर सिद्धि करे कोई भी देवी देवता हमारे कार्य नहीं करता है। और सिद्धि करने में और मंत्र के जाप से हमें प्राप्त होती है, मतलब सिद्धि एक होती है, जैसे हम नवरात्रे रखते हैं आठ नौ दिन के, ठीक है, तो उसी तरह से सिद्धि भी हम ग्यारह या इकतालीस दिन की करते हैं। तो सेम आपको सिद्धि करने की भी ज़रूरत नहीं है। यदि आप पूजा पाठ के समय इस मंत्र को जपते रहेंगे तो सिद्धि तो आप लोगों को इसी मंत्र के ज़रिए से मिल जाएगी। तो पहले आप इस मंत्र को देख लो सामने स्क्रीन पे, फिर उसके बाद आपको इसे एक बुक में लिख लेना है, ताकि आप इस मंत्र के ज़रिए से माँ काली की सिद्धि को आसानी से प्राप्त कर सको। तो मंत्र थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन बहुत अच्छा मंत्र है। मंत्र है, माता महाकाली करे जगत की रखवाली, पूजे देव जिसे पूजे तीनों लोक, धर्मवती धर्मवली सत्य का दीप जगाने वाली, पापी दुष्ट को मिटाने वाली, दुर्बल को सहारा देने वाली, धर्म का पूज दीप जलाने वाली, माता महाकाली, अधर्म का नाश करने वाली, जो भी नर नारी याद करे जगत माता है, माता बनकर प्यार करे हर काम में सहारा बनकर संसार का कल्याण करे। जय जय महाकाली माता तेरी जगत जय जयकार करे इति सिद्धम। ठीक है, ये प्यारा सा मंत्र है, ये बहुत अच्छा मंत्र है और ये मंत्र थोड़ा सा बड़ा है लेकिन बहुत ज़्यादा शक्तिशाली मंत्र है। इस मंत्र के ज़रिए से हमने भी अनेक भक्तों ने माता काली की सिद्धि को प्राप्त किया है और आप भी इसको प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन इसका इस्तेमाल कैसे करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। इसका इस्तेमाल करने के लिए आप लोगों को कुछ नहीं करना है, बस देखिए जब आप माता की पूजा पाठ करते हैं अपने घर में, ठीक है, तो जब आप पूजा पाठ कर लेते हैं पूरी, तो जब आप करके हटते हैं पूजा पाठ से, तो आपको तुरंत क्या करना है, अपना आसन बिछा के धरती के स्थान पे, ठीक है, जहाँ आपका मंदिर है, मंदिर के सामने ही आपको बिल्कुल करेक्ट बैठना है, नीचे आसन बिछा के, और माता काली के इस मंत्र को आपको बोलना शुरू कर देना है, ठीक है। और ये जो मंत्र है आप इकतालीस बार या एक सौ आठ बार नहीं बोल पाएंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बड़ा मंत्र है और अभी तो आपको याद करने में भी थोड़ा सा समय लगेगा। तो सिर्फ आपको ज़्यादा बार नहीं बोलना, बस पाँच बार बोलना है आपको पूजा पाठ के समय। जब सुबह पूजा करोगे तो पाँच बार बोलोगे, जब शाम को पूजा करोगे तो पाँच बार बोलोगे। बस आप इस मंत्र को एक बार बोल के देख लो, आपको उसी समय माँ की सिद्धि मिलने लगेगी। जब आपके शरीर में माता की सिद्धि भरने लगेगी तो आपको अनेक तरीके से माता संकेत भी देगी, अनुभव भी देगी, हर तरफ से माता के आपको दर्शन होने शुरू हो जाएंगे। तो समझ जाना कि आपको सिद्धि मंत्र से मिल रही है। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अगर कुछ पूछना है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना जल्द से जल्द पूरी करें।